जय श्री कृष्ण। हिंदू धर्म में करवा चौथ का विशेष महत्व है। वैदिक पंचांग के अनुसार करवा चौथ का व्रत हर वर्ष कार्तिक मास की कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि को रखा जाता है। इस दिन सुहागिन महिलाएं अपने पति की लंबी आयु की कामना से इस व्रत को रखती हैं। वहीं ऐसी युवतियां जिनका विवाह तय हो चुका है, वह भी इस व्रत को अपने होने वाले पति की लंबी आयु के लिए रख सकती हैं। महिलाएं चंद्रमा निकलने तक अन्न और जल का त्याग कर देती हैं, यानी निर्जला उपवास रखती हैं। साथ ही माता पार्वती, भगवान शिव और गणेश जी के साथ ही करवा माता की इस दिन पूजा की जाती है। करवा चौथ पर महिलाएं चंद्रमा के दर्शन करके ही व्रत को खोलती हैं, इसलिए करवा चौथ पर सुबह जल्दी उठकर स्नान करना चाहिए। साफ स्वच्छ वस्त्र धारण करके गंगा जल हाथ में लेकर व्रत का संकल्प लेना चाहिए। संकल्प लेने के बाद माँ पार्वती, भगवान शिव और गणेश जी का पूजन करें और करवा चौथ के व्रत में सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठकर सरगी करने का भी बहुत ही विशेष महत्व होता है। सरगी के जरिए सास अपनी बहू को सुहागन होने का आशीर्वाद देती है। सरगी की थाल में सोलह श्रृंगार की सभी सामग्री, ड्राई फ्रूट, फूल, फल, मिठाई आदि होते हैं। सरगी में खाने पीने वाली सभी चीज़ें ग्रहण करने के बाद सुहागन महिलाएं सारा दिन उपवास रखती हैं। शाम की पूजा करते समय व्रत की कथा सुनती हैं और चंद्रमा के निकलने के बाद छलनी से जल का अर्घ देकर चंद्रमा को पति के हाथ से जल पीकर अपने व्रत का पारण करती हैं। चलिए आपको बताते हैं इस साल 2024 में करवा चौथ का व्रत कब रखा जाएगा, इस दिन कौन-कौन से शुभ मुहूर्त बन रहे हैं और चंद्रोदय कब और कितने समय पर होगा। इस बार चतुर्थी तिथि प्रारंभ होगी 20 अक्टूबर रविवार सुबह छः बज के सैंतालीस मिनट से और समाप्त होगी 21 अक्टूबर सोमवार सुबह चार बज के सत्रह मिनट पर। उदय तिथि के अनुसार इस बार 20 अक्टूबर रविवार के दिन ही करवा चौथ का व्रत रखा जाएगा। 20 अक्टूबर रविवार को ब्रह्म मुहूर्त सुबह चार बज के तिरपन मिनट से पाँच बज के इकतालीस मिनट तक रहेगा। अमृतकाल सुबह तीन बज के बावन मिनट से पाँच बज के इक्कीस मिनट तक रहेगा। रोहिणी नक्षत्र सुबह आठ बज के बत्तीस मिनट से सारा दिन ही रहेगा, जो कि बहुत अच्छा है। अगर सिद्ध योग में कोई काम किया जाए तो वह जरूर सफल होता है। ऐसे राहु काल दोपहर चार बज के तीस मिनट से छः बजे तक रहेगा। करवा चौथ के व्रत में सुबह जल्दी उठकर सरगी खाई जाती है। ऐसा कहा जाता है कि सुबह के होने से पहले यानी कि सूर्योदय होने से पहले सरगी खा लेनी चाहिए। आप सुबह साढ़े तीन बजे तक सरगी ग्रहण कर सकते हैं।
करवा चौथ की पूजा का शुभ मुहूर्त होगा पाँच बज के छियालीस से लेकर सात बज के नौ मिनट तक। चंद्रोदय का समय रहेगा रात आठ बज के पंद्रह मिनट पर। चंद्रमा को अर्घ देने और व्रत खोलने का समय रात आठ बज के पंद्रह मिनट के बाद रहेगा। चंद्रोदय का समय है वह अलग-अलग शहरों में अलग-अलग हो सकता है, इसलिए आप अपने शहर के चंद्रोदय का पता करने के बाद ही चंद्रमा को अर्घ दीजिएगा और व्रत का पारण कीजिएगा। करवा चौथ के दिन को करक चतुर्थी के नाम से भी जाना जाता है। करक यानी मिट्टी के पात्र को कहते हैं करवा, जिसमें शाम के समय चंद्रमा को अर्घ देकर पूजन किया जाता है। पूजा के दौरान करवे का बहुत ही विशेष महत्व होता है। इसे किसी ब्राह्मण या किसी योग्य महिला को भी दान में दिया जा सकता है। यह व्रत बहुत ही कठिन होता है क्योंकि इस व्रत में सुबह से लेकर रात चंद्रोदय तक जल की एक बूंद भी ग्रहण नहीं की जाती। ऐसे में सुहागिन महिलाएं इसको करती हैं ताकि उनके पति पर आने वाले संकट दूर हो सके। अगर गर्भवती महिलाएं इस व्रत को धारण कर रही हैं तो उन्हें अपने डॉक्टर की सलाह लेकर ही इस व्रत को निर्जला करना चाहिए। गर्भवती महिलाओं को कभी भी कोई व्रत निर्जला नहीं रहना चाहिए, उन्हें निर्जला ना रहने की सलाह दी जाती है। ऐसे में इस बार आप इस व्रत को जल और फल के साथ रख सकती हैं। यदि आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो, आपको जानकारी अच्छी लगी हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़्यादा से ज़्यादा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिएगा।